नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। एक अगस्त से पीएम किसान सम्मान निधि की छठी किस्त और इस साल की दो हज़ार रुपये की दूसरी किस्त किसानों के खाते में आने शुरू हो जाएंगे। आपको बता दें कि बहुत से ऐसे भी किसान हैं जिन्हें इस साल की पहली किस्त नहीं मिल पाई है। वैसे किसान घर बैठे अपना स्थिति को सुधार सकते हैं। ऐसे किसान भाई पीएम किसान स्कीम की official website PM Kisan dot G O V dot in पर जाकर फार्मर कॉर्नर के अंदर जाकर एडिट आधार डिटेल ऑप्शन पर क्लिक करें। यहाँ पर आप अपना आधार नंबर दर्ज कर इसके बाद कैप्चा कोड को सबमिट करें। इसके बाद आप केवल अपना नाम गलत हो तो एप्लीकेशन और आधार में जो आपका नाम है उसको वेरीफाई कराएं। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में एक बार फिर से मानसून कमजोर हो गया है। मंगलवार और बुधवार को पूरे राज्य में तेज बारिश होने की संभावना भी है। आपको बता दें कि रविवार को राज्य के ज़्यादातर हिस्सों में मौसम साफ रहा। हालांकि रामगढ़ में सबसे ज़्यादा बारिश हुई, यहाँ पे 19 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। आपको बता दें कि 30 जुलाई के बाद फिर से राज्य में मानसून कमज़ोर पड़ने की संभावना है। पाकुड़ जिला प्रशासन ने अभिभावकों से स्कूल को लेकर मांगे सुझाव। संक्रमण के मद्देनजर मार्च महीने से ही सभी तरह की शैक्षणिक गतिविधियां ठप हैं। ऐसे में आंगनबाड़ी केंद्र से लेकर कॉलेज तक बंद हैं। बच्चों के पठन पाठन पर पूरी तरह प्रभाव पड़ा है। हालांकि इसे लेकर केंद्र एवं राज्य सरकार की काफ़ी गंभीर है। पाकुड़ डीसी कुलदीप चौधरी ने सोमवार को कहा कि राज्य सरकार ने सरकारी सहायता प्राप्त तथा निजी स्कूलों को खोलने को लेकर अभिभावकों से ऑनलाइन सुझाव मांगे हैं। ऐसे में 30 जुलाई तक सुझाव दे सकते हैं। झारखंड में 324 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से 104, पूर्वी सिंहभूम पचासी, गुमला छियालीस, गिरिडीह उन्नीस, खूंटी सत्रह, सिमडेगा सोलह, रामगढ़ सोलह, गढ़वा तेरह, धनबाद बारह, पश्चिमी सिंहभूम दस, हजारीबाग नौ, जामताड़ा नौ, देवघर आठ, गोड्डा सात, कोडरमा सात, साहिबगंज दो, palamu एक, बोकारो पाँच, सरायकेला चार, चतरा तीन, लातेहार तीन, लोहरदगा से तीन हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या अठासी सौ तीन है, जबकि अड़तीस सौ पाँच लोग स्वस्थ हुए और इक्यानवे की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या चौदह लाख बयासी हज़ार पाँच सौ तीन है, जबकि नौ लाख तिरपन हज़ार एक सौ नवासी लोग स्वस्थ हुए और तैंतीस हज़ार चार सौ अड़तालीस की मृत्यु हो गई। झारखंड में 645 पुलिस पदाधिकारी व कर्मी पॉजिटिव। झारखंड राज्य में सोमवार तक कुल 645 पुलिस पदाधिकारी व कर्मी पॉजिटिव पाए गए हैं। इसमें से एक अपर पुलिस अधीक्षक, पांच पुलिस उपाधीक्षक भी सम्मिलित हैं। आपको बता दें कि झारखंड सशस्त्र पुलिस बल टू के एक की मृत्यु भी बीते रविवार को हो गई है। साथ ही इसमें से चौवन पुलिस पदाधिकारी व कर्मी स्वस्थ भी हो चुके हैं।
मनरेगा कर्मियों से अपील, जनहित में नहीं जाए हड़ताल पर मंत्री। झारखंड के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने मनरेगा कर्मियों से हड़ताल पर नहीं जाने की अपील की है। वैश्विक महामारी को ध्यान में रखते हुए उन्होंने सभी मनरेगा कर्मियों से कहा कि वे मनरेगा के कार्यों में सहयोग करें। उनके हड़ताल पर जाने से न सिर्फ काम प्रभाव होगा, बल्कि प्रवासी मजदूरों के साथ साथ झारखंड के मजदूरों भी प्रभावित होंगे। लेमन ग्रास का बाजार में बेहतर कीमत। लेमन ग्रास या नींबू घास एक औषधि और सुगंधित पौधा है। झारखंड के पाँच जिलों के दस प्रखंड में लेमन ग्रास की खेती हो रही है। आपको बता दें कि लगभग 12,500 ग्रामीण महिलाएँ लेमन ग्रास की खेती से जुड़ी हुई हैं। चार महीने में तैयार होने वाले इस पौधे की काफ़ी मांग है। इनकी पत्तियाँ और उससे निकलने वाले तेल से कई सामानों का निर्माण होता है। उपभोक्ता फोरम में नए आवेदन के लिए तीसरा मौका। राज्य के सभी उपभोक्ता फोरम में नियुक्ति की प्रक्रिया एक बार फिर रद्द होगी। पिछले वर्ष निकाली गई नियुक्ति प्रक्रिया रद्द कर सरकार फिर से आवेदन लेने की तैयारी में है। आपको बता दें कि यह तीसरा मौका होगा जब नियुक्ति प्रक्रिया रद्द होगी। नई प्रक्रिया में मुख्य रूप से आरक्षण का लाभ देने की योजना है। नियमावली में बदलाव कर आरक्षण का लाभ दिया जा सके, इसके लिए विभागीय सूत्रों के अनुसार आरक्षण का प्रावधान नहीं होने के कारण नियुक्ति प्रक्रिया को रद्द कर रही है। आपको बता दें कि झारखंड के 22 जिले के फोरम में अध्यक्ष पद खाली हैं, जबकि अगले वर्ष देवघर व palamu में भी अध्यक्ष के पद खाली हो जाएँगे। रांची के पंचायत भवनों में बनेंगे आइसोलेशन सेंटर। रांची जिला में संक्रमण के तेजी से प्रसार और मरीजों की लगातार बढ़ती संख्या को देखते हुए ग्रामीण इलाकों में भी आइसोलेशन सेंटर बनाने की तैयारी चल रही है। इसके लिए जिला प्रशासन सभी प्रखंड के बीडीओ से पंचायत भवनों की स्थिति और सुविधाओं का ब्यौरा मांगा है। आपको बता दें कि पानी, बिजली और जनरेटर की उपलब्धता को लेकर भी जानकारी मांगी गई है। आपको बता दें कि प्रशासन की योजना सरकारी भवनों में बने क्वारंटाइन सेंटर को आइसोलेशन वार्ड में तब्दील करने की है। लम्हों की खता पुस्तक का विमोचन। विधायक सरजू राय द्वारा लिखित पुस्तक मेन हॉट नियुक्ति घोटाला लम्हों की खता का विमोचन सोमवार को रांची स्थित उनके आवास पर किया गया। इस अवसर पर बतौर मुख्य अतिथि झारखंड सरकार के पूर्व मुख्य सचिव अशोक कुमार सिंह उपस्थित थे। उन्होंने किताब का विमोचन के अवसर पर कहा कि इस पुस्तक का विमोचन करते हुए मुझे काफ़ी प्रशंसा हो रही है। उन्होंने कहा कि पुस्तक में मुख्य रूप से परामर्शी के चयन में हुई अनियमितता एवं भ्रष्टाचार का उजागर किया गया है। इस पुस्तक के माध्यम से झारखंड के निवासियों को मेन हॉट परामर्शी में हुई घोटाला की वास्तविकता की जानकारी मिल पाएगी। रामगढ़ के श्रमिक दूसरे राज्यों में रोजगार के लिए निबंधन कराए डीसी। लॉकडाउन के दौरान वापस लौटे मजदूर अगर दूसरे राज्यों में काम करने के लिए जाना चाहते हैं तो उन्हें नियोजनालय से अपना निबंधन कराना होगा। यह बात सोमवार को डीसी संदीप सिंह ने कही। उन्होंने कहा कि जिलों के भी हजारों लोग जो दूसरे प्रदेश के कारखानों में काम करते थे, लॉकडाउन के दौरान घर वापस आए थे। अगर वे दोबारा दूसरे राज्यों में काम करने के लिए इच्छुक हैं तो वे अपना पूरा ब्यौरा नियोजनालय को देंगे।
उन्होंने बताया कि इसका यह डाटा जिला प्रशासन और मजदूरों दोनों के लिए फायदेमंद होगा। हेमंत सरकार जन विरोधी अध्यादेश निरस्त करे, रघुवर दास। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने फेसबुक लाइव कार्यक्रम से अध्यादेश का विरोध करते हुए कहा कि मास्क नहीं लगाने पर एक लाख जुर्माना या दो साल की सजा से संबंधित राज्य कैबिनेट के निर्णय जन विरोधी, किसान, नौजवान, मजदूरों विरोधी निर्णय है। दास ने रविवार को कहा कि लोकतंत्र में ऐसा निर्णय का कोई स्थान नहीं है। छात्रों ने फीस के विरोध में किया प्रदर्शन। मारवाड़ी कॉलेज के छात्रों और एनएसयूआई कार्यकर्ताओं ने कॉलेज प्रशासन की ओर से फीस लिए जाने के विरोध में सोमवार को प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों ने काला पट्टा और काला मास्क पहनकर फी लेने का विरोध प्रदर्शन किया। केंद्रीय कर में झारखंड की हिस्सेदारी नौ हज़ार करोड़ तक घटी। भारत सरकार ने केंद्रीय करों में झारखंड की हिस्सेदारी लगभग नौ हज़ार करोड़ तक घटा दी है। इसके पीछे केंद्रीय करों की कम हो रही वसूली को कारण बताया गया है। आपको बता दें कि देश के आम बजट में झारखंड के लिए केंद्रीय करों की हिस्सेदारी लगभग पच्चीस हज़ार नौ सौ अठहत्तर करोड़ रुपए तक की थी। वर्तमान स्थिति के तहत झारखंड सरकार को साल भर में लगभग सत्रह हज़ार करोड़ से अधिक मिलने के असर नहीं है। गरीब कल्याण रोजगार अभियान का लाभ। झारखंड के सभी जिले में गरीब कल्याण रोजगार अभियान की शुरुआत होगी। इसमें प्रवासी मजदूरों का चयन कर उन्हें प्रशिक्षण कर दिया जाएगा और साथ ही साथ रोजगार भी उपलब्ध कराया जाएगा। राज्य सरकार इसकी तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए मुख्य सचिव ने झारखंड कौशल विकास मिशन सोसाइटी को कार्रवाई का निर्देश दिया है। आपको बता दें कि केंद्र सरकार द्वारा तीन जिलों का चयन किया गया है, जिसमें गिरिडीह से उन्नीस सौ दो कामगार और हजारीबाग से सत्रह सौ, वहीं गोड्डा से बारह सौ बयासी प्रवासी मजदूर का चयन किया गया है। झारखंड लौटी पैंतीस हजार महिला प्रवासी। राज्य में लौटे प्रवासी मजदूरों का सर्वे चल रहा है। ग्रामीण विकास विभाग द्वारा मिशन सक्षम के तहत गांव-गांव प्रवासी मजदूरों के बारे में जानकारी ली जा रही है। आपको बता दें कि अब तक चार लाख इकहत्तर हजार मजदूरों का सर्वे पूरा हुआ है, जिसमें से पैंतीस हजार मजदूर महिलाएं भी हैं। ये महिलाएं बाहर काम करती थी। वहीं कुल पुरुष प्रवासी मजदूरों की संख्या चार लाख पैंतीस हजार है। सात जिलों के किसानों को सूखाग्रस्त का मुआवजा नहीं। राज्य के सात सूखाग्रस्त जिलों के करीब ग्यारह लाख किसानों को मुआवजा नहीं मिल पाएगा। केंद्र ने इन जिलों के पीड़ित किसानों को मुआवजा देने से इनकार कर दिया है। आपको बता दें कि पिछले वर्ष सात जिलों के पचपन प्रखंड को सूखाग्रस्त घोषित किया गया था। इसके बाद इन किसानों को खासकर लॉकडाउन की अवधि में बड़ी राहत मिलने की उम्मीद थी। पुस्तक मेन हट पर रघुवर दास बोले। झारखंड पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने कहा कि राज्य के विधायक सरजू राय की किताब मेन हट पर आई है, जिसमें मेरा नाम उल्लेख है और ऐसी स्थिति में राज्य की जनता को सच जानने का अधिकार है। दास ने सोमवार को कहा कि यह एक ऐसा मामला है जिसे विधायक सरजू राय समय समय पर उठाकर चर्चा में बने रहना चाहते हैं। उन्होंने पहले भी कई बार इस मुद्दा को उठाया है। जनता यह जानना चाहेगी कि आखिर बार बार मैनहर्ट का मुद्दा उठाकर राय क्या बताना चाहते हैं।
किस बात को लेकर उन्हें नाराजगी है? कहीं ओआरजी को दिया गया ठेका रद्द करने से तो नाराज नहीं है। कोयला चोरों को राजनीतिक और प्रशासनिक संरक्षण, दीपक प्रकाश। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष एवं सांसद दीपक प्रकाश ने राज्य सरकार पर कड़ा प्रहार करते हुए कहा कि हेमंत सरकार में राज्य के खनिज संपदा की लूट मची है। प्रकाश ने सोमवार को कहा कि ढुलाई के नाम पर कोयला की धड़ाधड़ से चोरी हो रही है। उन्होंने बाघमारा अंचल अंतर्गत थाना प्रभारी रमेश चंद्र सिंह के सोशल मीडिया पर वायरल ऑडियो के हवाला को देते हुए कहा, थाना प्रभारी द्वारा छापेमारी के नाम पर कोयला चोरी करने वाले को सचेत करते हुए सुना जा सकता है। उन्होंने कहा कि इसके बावजूद भी एसपी धनबाद के द्वारा थाना प्रभारी पर कार्रवाई न कर डीएसपी को जांच का आदेश देने के मामले की लीपापोती करना है। रांची एसडीओ की अपील, बकरीद पर घरों में पढ़े नमाज। रांची के सदर एसडीओ लोकेश मिश्रा ने सोमवार को कोतवाली थाना में बकरीद को लेकर शांति समिति की बैठक की। बैठक में एसडीओ लोकेश मिश्रा ने कहा कि संक्रमण के मद्देनजर राज्य सरकार द्वारा धार्मिक आयोजन नहीं करने का निर्देश है। उन्होंने अपील करते हुए कहा कि ईदगाह के बजाय अपने अपने घरों में नमाज पढ़ें। बीजेपी ने सत्ता हथियाने के लिए सारी हदें पार कर दी, मंत्री उरांव। झारखंड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और मंत्री रामेश्वर उरांव के नेतृत्व में पार्टी ने लोकतंत्र बचाओ संविधान बचाओ कार्यक्रम के तहत सोमवार को दो गज की दूरी का पालन करते हुए राज्य भवन के समक्ष एक दिवसीय धरना दिया। इस एक दिवसीय धरना प्रदर्शन में पार्टी विधायक दल के नेता आलमगीर आलम, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता, कृषि मंत्री बादल, पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोधकांत सहाय आदि सम्मिलित थे। इस अवसर पर मंत्री उरांव ने कहा कि वैश्विक महामारी संक्रमण काल में जब पूरी दुनिया इस संकट से निपटने के लिए संघर्षरत है, वैसे समय में बीजेपी ने सारी हदों को पार करते हुए सत्ता हथियाने के लिए सारी हदें पार कर दी है। कई अस्पतालों में संक्रमण जांच शुरू। झारखंड के स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव नितिन मदन कुलकर्णी ने कहा कि संक्रमण से निपटने के लिए सतर्कता बरतें तथा मास्क का उपयोग अनिवार्य रूप से करें। उन्होंने प्रोजेक्ट बिल्डिंग के सभागार में संवाददाता सम्मेलन में कहा कि राज्य में संक्रमण विस्तार को रोकने के लिए व्यापक तैयारी की गई है। उन्होंने कहा कि राज्य में अब तक सतासी ट्रूनेट मशीन को स्थापित किए जा चुके, जबकि 100 अन्य ट्रूनेट मशीन की स्थापना के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। राज्य की कई अस्पतालों में तत्काल जांच प्रारंभ की जा चुकी है। स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराना जिला प्रशासन की प्राथमिकता, palamu उपायुक्त। palamu उपायुक्त शशि रंजन ने कहा कि सभी जिला वासियों को स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराना palamu जिला प्रशासन की प्राथमिकता है। उन्हें संक्रमण से बचाने का हर संभव प्रयास किया जा रहा है। आमजनों को भी प्रशासन का सहयोग करना चाहिए। विशेषकर दूसरे राज्यों व जिलों से आने वाले लोग गृह एकांतवास के निर्देश का अनुपालन अवश्य करें।
झामुमो ने निशिकांत दुबे के मामले में मुख्य निर्वाचन आयुक्त को लिखा पत्र। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने गोड्डा लोकसभा क्षेत्र से निर्वाचित सांसद निशिकांत दुबे द्वारा नामांकन के समय दिए गए शपथ पत्र में दी गई जानकारी की जांच को लेकर सोमवार को मुख्य निर्वाचन आयुक्त को पत्र लिखा है। आंतरिक सुरक्षा में सीआरपीएफ की भूमिका सराहनीय, कमांडेंट। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के स्थापना दिवस के मौके पर सोमवार को सीआरपीएफ चौरानवे बटालियन द्वारा कैंप परिसर में शहीद जवानों को भावभीनी श्रद्धांजलि दी गई। शहीद को श्रद्धा सुमन अर्पित करते हुए बटालियन के कमांडेंट ब्रजेश सिंह ने सीआरपीएफ के इतिहास पर प्रकाश डाला और इसके जाबाजों की वीरता को नमन किया। कमांडेंट ने कहा कि केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की स्थापना 27 जुलाई उन्नीस सौ उनचालीस को हुई थी। कमांडेंट ने कहा कि आंतरिक सुरक्षा में सीआरपीएफ की भूमिका सराहनीय रहा है।
यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप हमें कमेंट कर अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.